इसका मतलब आप खाब्रेण गेवल ध्यड बोडी से नहीं, तो यससे यह से दुआ कि आप केवल सगुन साकार नहीं है, हाँ जो हम जागरत में होते हैं, तो हम सगून साकार है, जब हम सबनावस्था में चले जाते हैं, तब हम सगुन-निराकार हो जाते हैं, और जबावन न निर्गुण निराकार सगुण निराकार और सगुण साकार तीन अवस्थाएं हैं उसी प्रकार भगवान की भी तीन अवस्थाएं अब जो लोग कहते हैं कि भगवान अवतार धान करके प्रकट नहीं हो सकते उनकी हां मैं एक दाशनिक वैज्ञानिक उधान देता हूं और कुछ चुलबला हो जारन देता हूं, सबसे पहले मैं बता दूं, सनातन धर्में भगवान अवतार धारन करके प्रकट क्यों होते हैं, जो लोग कहते हैं कि भगवान अवतार धारन करके प्रकट नहीं होते, उनका इस्वर सर्वशक्ति मान नहीं होता, मुसल्मानों के यहां, क्रिशनों के यहां भगवद अवतार नहीं मानते गुरू क्यों नहीं मानते उसके पीछे दार्षने कारण किया है बहुत कम मुसल्मानों को भी पता होगा बहुत कम क्रिशनों को भी पता होगा क्योंकि दर्शन का पक्ष तो केवल सनातन धर्म में है जे न बहुत दित्यादी जो सनातन धर्म से अत्यम्त प्रभावित रहे निकट रहे उनकी याँ दर्शन का पक्ष कुछ है अनलों की यह दर्शन का पक्ष है ही नहीं तो जो लोग कृष्ट्यन मुशल्मान इत्यादी और हमारे हाँ आरे समाजी बंधूत्यादी जो लोग भगवान को स्रिष्टी का निमित्व कारण मानते हैं निमित्व कारण का मतलब होता है भगवान ने संकल्प करके स्रिष्टी की उत्पत्ती की स्रिष्टी की उत्पत्ती होना चाहिए ऐसा संकल्प जिस भगवान ने किया वो ऐसा कह सकते हैं उसका founder आजकर की भासा में कहें स्रिष्टी का जगत का वर्ल का founder भगवा है संकल्प करके भगवान ने उसको बनाया लेकिन बना किया फिर कौन सा पदार्थ पैदा हुआ जब एक मेवाद वितियम जब कुछ था ही नहीं इश्वर के जहीं स्रिष्टी बनाई संग सहाय नदूजा जब इश्वर के अत्रिक्त वहाँ पर कुछ भी नहीं था और जब इश्वर ने स्रिष्टी बनाने का संकल्प किया तो स्रिष्टी के रूप में जो कुछ भी जो पदार्थ हमको आज दिखाई दे रहा है जो कुछ हार्ड लिक्विड हमको लेकिन स्रिष्टी के रूप में इश्वर प्रकट नहीं हुए वो स्रिष्टी के रूप में भगवान प्रकट है यह नहीं मानते भगवान स्रिष्टी बनाने वाले हैं स्रिष्टी के रूप में बन करके प्रकट होने वाले नहीं है ऐसी उनकी मानता है ऐसी मानता रखने स से एक दोस्त पहला तो यह खड़ा हो गया कि जब इस्वर ने संकल्प किया कि मुझे स्रिष्टी बनानी चाहिए और फिर जब स्रिष्टी बन करके तयार हुई उस समय उनका इस्वर अकेला नहीं था कोई न कोई उनके साथ में था जो स्रिष्टी की रूप में पैदा हुआ जैसे कुमार जब मिट्टी को घड़े का रूप देता है तब कुमार अलग है मिट्टी अलग है कुमार ने संकल्प किया कि मुझे घड़ा बनाना है तब मिट्टी तो कुमार से अलग है मिट्टी को उसने घड़े का रूप दिया अब जब मिट्टी को घड़े का रूप बनाई और यह जहान की रक्षा की संद्रशना की उस समय अगर आप इश्वर ही उस रूप में प्रकट हुए यह नहीं मानते हैं तो मानना पड़ेगा आपका इश्वर एक नहीं वहाँ पे कुछ दो पदार्थ होता है वो इश्वर सिद्ध नहीं होगा वो सर्वशक्तिमान स के आपका इश्वर से के हमें वाले प्रकट हूए है इसलिए हमने भगवान को जगत का अभिन निमित्त युपादान कारण का भगवान निमित्त कारण भी है और उपादान कारण भी है भगवान मेकर भी है और भगवान मेटर भी है बनाने वाले मेकर और मेटर दोनों है अब दूसरी चीज में आपको बताता हूं जो लोग ईश्वर ही स्रिष्टी के रूप में प्रकट हुए है ऐसा नहीं मानते उनका ईश्वर सर्वशक्ति मान नहीं होता उनका इस्वर सर्वशक्तिमान इसलिए नहीं होता जैसे एक किसी वैग्यानी के इंजीनियर ने समान एक जगा ला करके एसेंबलिंग की और उसने एक ट्रक बना लिया एक ट्रक को पूरा सुरूब दिया जैसा बनने चीए थी ट्रक पूरी बन करके तयार हो गई और ट्रक को चलाने के लिए वो उसमें बैठ गया और ट्रक चलते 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 अगर ट्रक का ब्रेक फेल हो गया तब अगर वो ट्रक बनाने वाला अगर उस ट्रक से कहेगा कि भाई तुझको मैंने ही बनाया है और तेरा ब्रेक फेल हो गया मैं तुझे बनाने वाला इस्वर हूँ मैं आग्या देता हूँ कि तेरा ठीक हो जाना चाहिए तू कहीं जाके ठोकर मत खाना तो ट्रक उसकी बात मान जाएगी क्या तो ऐसे ही जिनका इश्वर स्रिष्टी को बनाता है लेकिन स्रिष्टी के रूप में खुद नहीं बनता एक ट्रक को बनाने वाला एक मसीन को बनाने वाला वैज्यानिक मसीन पर जितना नियंत्रन रख सकता है उतना ही नियंत्रन उनका इश्वर जगत पर रख सकता है और अगर वो मसीन अनियंत्रित हो जाए तो फिर उसमें नियंत्रन नहीं रख सकता अगर जगत अनियंत्रित हो जाए तो फिर उसमें उनका का रूप बना ले सिध्ध योगी शिंध या व्याघर का रूप बना ले और बनने Wouldn use योगी सिध्व और बाग के रूप में बनने वाली जहां पर रुखना है जहांपर थमना है जहा पर दोडना है पूरा नियंत्रन अपने शरीदा पर उस नियंत्रन नहीं देगा अगर इश्वर को जगत का केवल निर्माता मानोगे जगत की रूप में निर्मित होने वाला भी इश्वर ही है यह नहीं मानोगे तो उस इश्वर का जगत पर नियंत्रन सिद्ध नहीं होगा जगत जब अनियंत्रित होगा तो तुम्हारा इश्वर जगत पर नियंत्रन नहीं कर पाएगा इसलिए तुम्हारा इश्वर इश्वर ही सिद्ध नहीं होगा सर्व सक्तिमान शिद्ध नहीं होगा जगत नियंता जगत पर नियंत्रन करने वाला इश्वर शिद्ध नहीं होगा इसलिए वो इश्वर कहने लायक ही नहीं होगा तो इ करे में शुल्बली बात कहता हूं थोड़ी हसी बाला है अगर कोई मुसल्वान सजन के की हमारे अल्लाह में सब कुछ करने की खूबत है आतब्ड है कुछ भी कर सकता है लोगों या काँ आप सकते हैं में कुराण शरीक अ सिमा में सब करते हैं कि इश्वर कुछ भी करने में समर्थ है वो कुछ भी कर सकते हैं तो फिर आपने इश्वर का हाथ क्यों पकड़ लिया कि वो अवतार धान करके प्रकट नहीं हो सकते और अगर आप यह कहते हैं कि इस वर अवतार अधारन करके प्रकट नहीं हो सकता मनुष्र जैसी या किसी भी जो भगवान की इक्षा हो जैसा भी भगवान अवतार ले करके प्रकट होना चाहें अगर आप कहते हो कि अल्लाह ताला कभी भी किसी अवतार में प्रकट नहीं हो सकता तब आपको आपका अल्लात अला सब कुछ कर सकता एक और कहते हैं कि वो अवतार नहीं ले सकता अगर आप कहेंगे कि वो अवतार नहीं ले सकता है तो सब कुछ कर सकता ये कहना छोड़ दीजिए वो सब कुछ कहां कर सकता है जब अवतार नहीं ले सकता तो सर्व सामर्थ तो सिद्ध नहीं हुगा और अगर आप कहते हैं कि वो सर्व सामर्थ संपन्न है तो वो अवतार नहीं ले सकता ये कहना छोड़ दीजिए दोनों बातें परसपर विरोधा भास को प्रकट कर रही है तो अपने दर्शन का शोधन होना चाहिए सत्य सहषनुता हमारे अंदर होनी चाहिए असत्य की स्विकृती करके कब तक हम जिएगे असत्य हमको एक नेक दिन मार देगा व्यक्ती नहीं पंत मजभ संपरदाय की विनाश में ही तु बन जाएगा क्योंकि प्रत्येक मनुश्र की बुद्धी झथ्यका पक्षलेती है भगवान पूरी स्ष्डिकी सम्रचना करते हैं और अवतार धान करके जब प्रकट होते हैं त ऐसा नहीं है कि भगवान पूरे एक जगा इकटा हो करके जैसे कोई कहे कि भाई एक डिब्बा इतना सा दे रहे हैं, पूरा समंदर उसके अंदर डाल दो, लोग ऐसा समझते हैं कि अवतार का मतलब पूरी भगवत्ता, स्रिष्टी जो है वो भगवान ही है इसके रूप में, तो पूरा निकल करके एक ही राम कृष्ण के रूप में प्रकट हो जाना, इसका मतलब अवतार का मतलब यह नहीं होता, यह तो असामर्थ के करण, समुद्र के अंदर वो सामर्थ नहीं है, कि वो विपुल है, अगाध है, विपुल अगाध होता हुआ भी एक छोटे से गिलास के अंदर आ जाए, यह समुद्र का सामर्थ नहीं है लेकिन भगवान की भगवत्ता इसी को तो कहा गया भगवान की भगवत्ता यह है कि विशाल होते हुए और विपुल होते हुए अनाधी होते हुए अनन्त होते हुए अव्य होते हुए अक्षय होते हुए भगवान जो दृष्टी का विशय नहीं है अवतार कहा ही उसी को जाता है हम लोग वायू को भी नहीं देख सकते आकास को भी नहीं देख सकते माया को कहां देख पाएंगे फिर उसके ओपर भी माया पती भगवान को कहां देख पाएंगे जब हम वायू को ही नहीं देख सकते बहुत उपर है तो यह पंच भूत भी पांचों के पांचों हमारे सब्स पर सुरूप रजगंद के विशय पांचों ही नहीं बन पाते हैं किनीना किनीने में कुछ न कुछ अंस छूड़ जाता है आकाश भाय उत्यादी में ऐसी स्थिती में जो भगवान इन चर्म चक्षुमों का विशय नहीं है छोटा बच्चा होता है हाँ तूपर करता है और छोटा बच्चा है मा के पिता के कंधे तक छाती तक नहीं पहुंच सकता तो स्वयमपिताही नीचे जुख करके पुट्र को उपर उठा लेते हैं इसका अर्थ होता अवतार जीव इतना नीचे पतित हो जाता है कि वो उपर उठकरके उत्करमण नहीं करसकता अपने सुरुब तक नहीं जा सकता तक भगवान स्वयम अवतार धान करके प्रकट होते हैं और जीवों को जीवों का उधार करते हैं ये भगवान के अवतार की महिमा है जो दृष्टी का विशे नहीं था वो दृष्टी का विशे बन गया जो शब्द का विशे नहीं था वो बेणुबादन करने लग गया जो गंद का विशे नहीं था भगवान नीचे उतर जाते हैं, ये भगवान की कृपा है, ये भगवान की करुणा है, तो भगवान नीचे जब उतरे अवतार धान करके आए, भगवत्ता उनकी बने रहती, ऐसा नहीं कि भगवान पतित हो जाते हैं, मनुष्री का शरीर धान हम करते हैं, हम पतित होते हैं, भगवान का शरीर हमारी आपकी तरह hard moans का शरीर नहीं होता अवतार काल में भगवान का शरीर कितना दिवी होता है इसकी कलपना करने के लिए मैं एक द्रिष्टान्त देता हूं बहुत ध्यान साशमर करें अभी कि हमारा शरीर है हाद मांस का फोड़ा वाइद ही । ए अगर कोई चोट लग जाए तो रग्त निकलाएगा है लेकिन जब हम सवप्न अवस्था में होते हैं हैं उस समय सवप्न के शरीर में अगर कोई चोट लग जाए तो वहां पर रहत निकलता हुबा दिखाई देगा हाड मान सत्यादी जैसे हमको यहां पे दिख रहे हैं वैसे स्वपन के शरीर में दिखाई देगे किन्तू चैसा घड़ा है जैसा अमारा चहरा है और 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 भौतिक स्वप्न का शरीर नहीं होता कफ पित्वात का संगात हमारा शरीर स्वप्न वाला नहीं होता जब हमें भी स्वप्न में व्यवहार करने के लिए इतना दिद शरीर प्राप्त होता है कि वो हड मांस का पूतला नहीं होता फिर भगवान का शरीर जब वो अवतार धान क एक सब्सक्रण करके प्रकट होते हो जीव के स्वक्वने से तूं कितना उत्यक्रष्ट भगवान कर च्रिव होता होगा इसलिए रामक्रिश्णादी की रूप में दों लिञा की दृश्टि आ absorbs लोग छे देते Tा और भी एक बात मैं कह दूँ अवतार के संदर्भ में, भगवान जब अवतार धान करके आते हैं तब ऐसा नहीं कि अपने उपर में जो लोक में भगवान रहते हैं, उसको छोड़ किया जाते हूं, वहां भी भगवान एक सुरूप से रहते हैं, और अवतार काल में प्रुथ अवतानी से सुने, जो लोग अवतार को मानते हैं, जो लोग नहीं मानते, दोनों ही ध्यान से सुने, राम कृष्णादी के रूप में जब भगवान अवतार लेते हैं, उसका ये मतलब नहीं है, कि राम के रूप में अवतार लिए, तो व्यापक जो राम था, वहां से रा रामकृष्णादी में भी लीला काल में रहते हैं इसी को भगवती शुती कहती है पुर्ण मदह पुर्ण मिदम पुर्णात पुर्ण मुदच्यते और पुर्ण से पुर्ण मादाय पुर्ण मेवा आगे कहा गया अवशिश्यते बाद में पुर्ण ही बसता है तो एक पुर् से मृष्ट के रूप में अलग हुआ पाट उह नहीं होता वह पे लृप pink आ Σे घलाश पानी बाढंओ एक घ्लास पानी में और दाल दो तो अंदर का पानी बाहर चलक किया जाए ऐसे ऐले नहीं होता भगवान सदा पूर्ण रहते हैं इसका हधार्ण क्या समुध्र है पूरे धरती में जितनी नदियां है अनवरत संुद्र में गिरती रहते हैं लेकिन समुध्र गंभी होता हुथ defend कि उचलन रूप में लीला संभण करके भगवान जब इस्थित हो जाते हैं तब ऐसा नहीं कि व्यापक वाला में बाड़ आ गई वो पहले जैसे पूर्ण था वैसे ही पूर्ण है व्यापक पहले भी पूर्ण है अवतार काल में भगवान पूर्ण होकर ही प्रकट होते हैं अवतार का का सुरूप है भगवान कभी भी किसी भी अवतार में लीला के रूप में प्रकट हो सकते हैं किन्तो इतनी सावधानी आवश्यक है भगवान वेद ने जिन अवतारों का समर्थन किया है वही राम कृष्णादी की अवतार परिपूनतम ब्रह्म की अवतार हैं कोई मनुष्य तो भगवान का अवतार नहीं होता पांच भवतिक दे को लिया हुआ कोई मनुष्य भगवान का अवतार नहीं है सद्गुरु भगवान को भगवान कहकर प्रणाब करना चाहिए किन्तो ब्रह्म की अवतार जो वेज समर्थित हैं उनी का मंत्र जबना चाहिए उनी की पू करना चाहिए, मेरे शुरुब का ध्यान करना चाहिए, लेकिन कौन से नाम का किर्थन, किस अवतार को स्वीकार करके, भगवान आगे कहते है, मंद्र, जाप, ममद्र्ड, विश्वासा, पंचम, भजन, सो, वेद प्रकाशा, वेद प्रकाशा, ये विशेशन है, जिसका वेद बेद किस के समर्थन क्या है कौन आवतार के समूर्थन कितन अवतार है जय जय मीन वराह कमठ नरहरी बलिभामन परशु राम रगुवीर कृष्ण कीरति जगपावन बुद्ध कल की अरुव्यास प्रिथू हरिह African स्मनवंतर यग्यरिसव हयग्रीव ध्रुव वर्दैन धनवंतर बद्री पतिदत कपिल देव सनका अधिक करुणा करो 24 रूप लिलाधरी स्री अग्रदास उर्पद धरो ये छपपय पद है छपपय छंद है इसमें भगवान के 24 नामों का स्मर्ण किया गया है जो नित्य प्रती भगवान के 24 नामों का स्मर्ण करता है उसकी आयू उसका यश उसकी विद्या सदा बढ़ती है भगवान की कृपा उसको प्राप्त होती है जो आर्जय समाजी लोग बोलते हैं 33 देव का अश्टवसु दादसाधित इंद्र प्रजापति ये सब क्या खंडन करेंगा आप खंडन का कोई विशर नहीं है आर्जय समाजी अपने और से कुछ नहीं कहते हैं आर्जय समाजियों ने अवतार को ले करके महर्शी के रूप में प्रसिद्धी जिनकी की गई स्वामी दयानंद जी ने अवतार को अस्विकार करते हुए और वरनाश्रम की जो मर्यादा हमा खंडन किया मैं ऐसा नहीं कहरा हूँ उन्होंने खंडन करने का प्रेयास किया इसको तो हमारे वैदिक कल्प सूत्रों ने हमारे उपनिशदों ने हमारे पुरानों ने स्विकार किया हिए 33 कोटी देवता जो है उसमें 33 प्रकार के देवताओं का वर्णन है ऐसा उपरिश्वन मिलता है उसको बहुत से लोग 33 करोण भी कह देते हैं किन्तु 33 कोटी का अर्थ होता है कि बहुत ही उतकृष्ट कोटी का है कोटी का अर्थ होता है कि कौलिटी की अधार पर गुणबत्त कि अधार पर अलग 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 बाठ दिया जाता है इस प्रकार का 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 विभिन प्रकार के तो कोटी का अर्थ यहां पर प्रकार से 33 प्रकार के दिवता माने गए हैं और यह सनातन धर्म का सिधांत है आरे समाजियों का क कोई प्रतक से इसे दांद वो नहीं मुनुष्य अपने जिंदेगी में जिंदेगी जी कर कैसे भगवन को पा सकता है उसके ब्रह्मचर्य है बानप्रस्त है उससे पहले गारहस्त है उसके बाद सन्याश यह चार अवस्ता है आए चार अवस्ते में कौन सा अवस्ता उन्यत है या उसी अवस्ता में रहकर एक चोटा बचया है और उससे अगर ऊक्री प्रश्ण करें कि कच्छा पहली उत्क्रिष्ट है । दूसरी उत्क्रिष्ट है या कक्छा बारहवी उत्कृष्ट है या ग्रेजिवेशन उत्कृष्ट है या पोस्ट ग्रेजिवेशन उत्कृष्ट है या पीएचडी एमफिल्ड दिली टियादी उत्कृष्ट है अगर इस प्रकार कोई प्रश्ण करता है तो एक सामान ने मनुश्री यह उत्तर देता है कि PhD त्यादी जिसमें philosophical study की जाती है दार्षनिक पक्ष वो उत्कृष्ट है बढ़ते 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 ऐसा कहा जाता है चरम है तो चरम अवस्था की दृष्टी से कह दिया जाता है कि PG, PhD त्यादी उत्कृष्ट है किन्तु प्रश्ण तो यह उठता है कि अगर कोई छोटा बच्चा है और उस छोटे बच्चे को उस मार्ग में चल करके जाना है तब उस बच्चे के लिए according to a child उसके लिए अगर पूछा जाए कि वहां से तूलना करके अगर आप देखें तो फिर आप यह नहीं कह सकते हैं कि PhD उत्कृष्ट है उसके लिए तो नरसरी ही उत्कृष्ट है जिस समय हमको जो आश्रम यत्यष्ट है हमारी जो स्थिती है हमारी जो आजकल की ओची भासा में कहूं तो हमारी जो अवकात है हमारी जो क्षमता है जो साधन करने की हमारी क्षमता है वो साधन हमारे लिए सबसे उतक्रिष्ट साधन है यदि हम पूर्ण ब्रह्मचर सन्यास में कर सिदे कोई पूदना चाथ अब जिसके अंदर पूर्ण ब्रह्मचर की ख्षमता नहीं है थोड़े ब्रह्मचर की ख्षमता है तो जिस आश्रम में जिस अवस्था में देखा देखी भेश बनाएं ऐसा डूबे थाह न पाएं देखा देखी साधे योग छीजे काड़ा काया बाढ़े रोग देखा देखी योगी नहीं बनना चाहिए देखा देखी सन्यासी नहीं बनना चाहिए देखा देखी लाल पीला कपड़ा पहन लिए उसे अंतर नहीं पात्रता तो आई नहीं भयंकर पतर में ही तू बन जाएगा इसलिए साधों ने कहा कि देखा देखी भेश बनाएं ऐसा डूबे थाह न पारे तो इसलिए हमारे अंदर जो क्षमता है जितनी पात्रता हमारे अंदर है उतनी ही छलांग हमको लगानी चाहिए और जिस आस्रम क निर्वाह करने की ख्षमता हमारे अंदर है वही आस्रम हमारे लिए सर्वोत क्रिष्ट है यह मानना चाहिए उस आस्रम को हम पालन करने तो फिर उसके उत्तर जो अगला आश्रम है नरसरी से पार हो गए फिर जो जो होता केजी वन केजी टू और उसके बाद कक्षा पहली दूसरी तो आगे-ागे का साधन हमको जो निर्वाह करने के लिए आश्रम प्राप्त हुआ है हमको जो पोस्ट हमको जो दाइत्व अभी पालन करने के लिए प्राप्त हुआ वह दाइत्व हमारे लिए सर्वोत क्रिष्ट है उसका अगर हमने निर्वाह किया और हमको अगर प्रमोशन मिलता है तो फिर अगला जो हमारा दैत होगा उसको पालन करना हमारे लिए हमारा दैत होगा तो इसी प्रकार करना चाहिए कोई भी आश्रम बंधन में हेतु नहीं ना ब्रह्मचर्य आश्रम बंधन में हेतु है ग्रिहस्त आश्रम भी बंधन में हेतु नहीं है पत अमचर आश्रम का निर्वहा करते curu में रहते हुए फिर जब उनका समावरतन समस्कार होता था तो समावरतन सिमस्कार के बाद में कहतें जाया में स्याथ मुझे पतनी चाहिए गर्य磨 चाहिए अहरी का मारग नहीं शास्त्र में जिस प्रकार ग्रिहस्त आश्रम की चर्या बताई गई है किस प्रकार ग्रिहस्त को रहना चाहिए अपनी सीमा में अनुष्ठान करना चाहिए अगनिहोत्र करना चाहिए अपनी शाखा के वेर का स्वाध्याय करना चाहिए दान देना चाहिए पंच प्रका के यग्यों का संपाधन करते होगे रहना चीए आश्रम के अधार पर जो मर्यादा बताई गई है ऐसे अगर ग्रिहस्त आश्रम में रहे तो ग्रिहस्त आश्रम भी मुक्ति का मार ही है अब मैं एक उधार्ण देता हूं जैसे की कहा गया पतनी के पास रहेंगे आशक्त हो जाएंगे तो आसक्ती के लिए पतनी नहीं है पतनी बंधन में हे तून को ब्रह्मचर आश्रम में इतना वैराग नहीं हो गया कि वो सीधे ब्रमचर से सन्यासी हो सकें उनके लिए कहा जाता है भाई कि अगर तुमको वास्तव में दुख रूपी संसार में भी अगर तुमको लगता है कि सुख है अगर तुम्हें इस प्रकार की भावना है तो जाओ संसार में देख करके आ जाओ हमने बता दिया कि उस कमरे के अंदर इस दर्वाजे से जाओगे तुम्हाँ दुख ही है लेकिन फिर भी तुमको अगर विश्वास नहीं है गुरू के बचन पर शास्तर के बचन पर तो स्वयम ही उस कमरे में जाके आ जाओ तब फिर उस ब्रमचारी को वात्र है फ्रत्र होती है, पिर वो वापस आता है तो सन्यास कि भावना और अगर पत्नी कहीं वास्ताव में पतिप परायना हो जो पुत्र हैं, वो पिता की आगया का पालिन करने वाले पुत्र ही प्राब्त हो जाए इस प्रकार के अगर सत संतती प्राप्त होती है, तो भी हमको यह विचार करना चाहिए कि इस प्रकार संपती का सुख का भोग करने के लिए यह जीवन प्राप्त नहीं हुआ है और उसके बाद में जब सुख भोगने की एशना इक्षा धीरे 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 ग्रहस्त आश्रब में शांत हो जाती है इंद्रियां सांत सितिल होती हैं शांत होती हैं शमदम के द्वारा मन भी नियंतिर्थ होता है तो अपने आप फिर त्याग का बानख भगवत धक्ती के द्वारा बनने लगता है तो फिर वैरागी के मार्ग में त्याग के मार्ग में हम चले जाते हैं ये सनातन शांस्त्रों में आश्रम की जो इवस्ता है उसकी मर्यादा तो जिसके अंदर सीधे सन्यास का बल नहीं है वो अगर सन्यासी हो भी जाएगा कि नहीं नहीं मुझे ग्रियस्त नहीं होना है ग्रियस्त आश्रम को मानता घटिया क्योंकि ब्रह्मचाई रहा मन में था नहीं ग्रिहस्त नहीं होगा तब क्या होगा पतन हो जाएगा इसलिए हमारे शास्त्रों ने कहा है कि ऐसे साधक के लिए ऐसे मनुष्य के लिए ग्रिहस्त आस्रम ही स्रेश्ट है वही उसके कल्यान का मार्ग होगा अन्यथा अगर सन्यासी होगा तो हमारे शास्त्र कहते हैं यदा मनसी वाईराग्यम जायते सर्ववस्तुसु तदही वस्तन्यसेद विद्बान अन्यथा पतितो भवेत अगर मन से सारे विश्यों के प्रती इंद्रियों में विभा किया गया ज्यानेंद्री कर्मेंद्री कर्मेंद्रियों में भोग के प्रती और कर्मेंद्रि सिथिल हो जाए तब हमको वहां मार्ग पकड़ना है या उस वासना को सिथिल करने का सुद्र मनोबल हमको प्राप्त हो जाए तब हमको जाना है उस मार्ग में यदा मनसी वैराग्यम जायते सर्ववस्तुसु तदैव सन्यसेद विद्वान तभी वहां मार्ग पकड़े अन्य जिसको त्याग दिया उसके बाद फिर से अगर उसका आस्वाधन करने के लिए जाता है तो उसको अपना ही बवन किया हुआ करवा चाटने वाले कुटते के समयन समयना चाहिए और मरने के बाद में बाहर से त्यागी विरागी सन्यासी का भिश भी एगर लेलिया तो मरने के बाद में स्वर्ग क्या होगा माभारत का वचन है ग्रिहात प्रद्ब्रजितो विद्वान मैथुनम चारये धिया अगर पतित होता है ग्रिहत्याग के बाद में तो आगे कहा सश्ठी वर्ष सहस्त्राणी विष्ठायाम जायते क्रिम ही मोक्ष मिलेगा मोक्ष मिलेगा ऐसा नहीं समझना चाहिए अगर पर बिष्ठायाम जायते क्रिम ही मलमुत्र का कीडा बनकर पैदा होना पड़ेगा इसलिए आश्रम का चयन हमको भवस्तो समझके करना चाहिए इसी पतन से बचाने के लिए हमारे रिशियों ने मर्यादा बनाई ब्राह्मन, ब्रह्मचर्य, ग्रिहस्थ, वानपरस्थ और सन्य दोनों तीनों आश्रमों में अधिक्रित हैं, वैश्य, ब्रह्मचर्य, ग्रिहस्थ, वानपरस्थ दोनों तीनों आश्रमों में अधिक्रित हैं, वैश्य, ब्रह्मचर्य, और ग्रिहस्थ, दो आश्रमों में अधिक्रित हैं, और शूद्र के लिए जन्म से ले करके माता प में प्रवेश हो करके भगवत भजन पूर्वक समाज की सेवा करते हुए द्विज की सेवा द्विजाती की सेवा करते हुए भगवत भजन पूर्वक मोक्ष का माल्ग उसके लिए प्रशस्त होता है भगवान की प्राप्ति के लिए मैंने पूर्म भी कहा हमारे शास्त्रों क रहते हुए भगवान का भजन किया विश्वपितावह क्षत्रिय थे लेकिन सन्यास का मार्ग नहीं सलिंग सन्यास काशायांबर दंड इत्यादी धारण करके सन्यास का मार्ग शास्त्र ने केवल अब्राहमन के लिए अग्रजर्मा अब्राहमन के लिए विश्णुलिंग धा प्रावधान का प्रावधान हमारे शास्त्र ने किया अगर इससे भटकता है तो फिर पतित हो जाएगा हाँ अगर विरक्ति पूर्वक भगवान का भजन करना है तो उसके लिए लाल पीले कपड़े से ही भजन होगा ऐसी बात नहीं विदुर्जी ने भजन किया और शवरीम रहने की मर्यादा तो नहीं थी इस्त्री शरीर के कारण ब्रामणी होने पर भी लेकिन इस्त्री का शरीर था फिर भगवान का भजन किया तो उसमें फिर शास्त्र की मर्यादा यह है कि सलेंग सन्यास धारण न करे विरक्ति पूर्वक भगवान का भजन करे जैसे कि जितने राजा थे वे सब लोग जंगल में जाते थे छत्रियों के लिए वीर सन्यास था तो भगवान के सरवे प्रपत्ते है अधिकार इनस्तदा शास्त्र का वचन है सभी जीव भगवान की शरणागती स्विकार करने में अधिकृत हैं लेकिन हमारी वेश हुसा कैसी हो हमार पहले को यही समझना चाहिए वरतमान समय में जो भी वीशिका है भगवान का भजन करते हुए ब्रामण चंटरिवेश हैं तो समयपर यघ्योपवित हो और जो जी Absolutely Be को गायत्री का अनुष्ठान करना चाहिए हवन करना चाहिए अपनी शाखा का वेद पढ़ना चाहिए ग्रियस ताश्रम में रहे करके भजन पूर्वक महत पुर्षों की गुरुजनूं की सेवा पूर्वक माता पीता की सेवा पूर्वक सिध्धान्त में सुध्र रहते इतना ही करना कल्यान का मार जाए बहुत धन्यवात नमो नारायन प्रणाम बहुत अमल यह समय आपने हम को दिया इसके बहुत धन्यवात बहुत सा प्रस्न था अब अब सर में फिर सुनेंगे नमो नारायन पर एक